alsi फ्लैक्स सीड कब, कैसे और कितने लें? रोज सुबह खाली पेट अलसी खाने से क्या होगा? अलसी फ्लैक्स सीड्स एक बहुत ही पौष्टिक खाद्य पदार्थ है जिसमें ओमेगा तीन फैटी एसिड, फाइबर और एंटीऑक्सीडेंट्स प्रचुर मात्रा में होते हैं। इसे अपने आहार में शामिल करने के कई तरीके और फायदे हैं। alsi kab और कितनी लें? समय, सुबह खाली पेट अलसी का सेवन करना बहुत फायदेमंद होता है क्योंकि इससे पाचन में सुधार होता है और शरीर में पोषक तत्वों का अवशोषण बेहतर होता है। मात्रा, सामान्यतः रोजाना एक से दो चम्मच alsi ke beej या इसका पाउडर पर्याप्त होता है। शुरुआत में कम मात्रा में लेना चाहिए और धीरे-धीरे इसे बढ़ाया जा सकता है। अलसी कैसे लें? पानी के साथ। आप अलसी के बीजों को भिगोकर या पाउडर को पानी के साथ सीधे सुबह खाली पेट ले सकते हैं। स्मूदी में मिलाकर अलसी पाउडर को किसी भी स्मूदी या जूस में मिलाकर पी सकते हैं। सलाद में मिलाकर आप alsi ke beej को सलाद पर छिड़क सकते हैं। घी के साथ आप इसे दही में मिलाकर भी खा सकते हैं। रोज सुबह खाली पेट अलसी खाने के फायदे। पाचन में सुधार। अलसी में फाइबर की उच्च मात्रा होती है जो पाचन तंत्र को स्वस्थ रखती है और कब्ज को दूर करती है। वजन कम करने में मदद। alsi ke beej भूख को नियंत्रित करने में मदद करते हैं, जिससे वजन घटाने में सहायता मिलती है। कोलेस्ट्रॉल कम करना। ओमेगा तीन फैटी एसिड और लिग्नन्स की उपस्थिति के कारण यह कोलेस्ट्रॉल के स्तर को कम करता है। हृदय स्वास्थ्य। अलसी में मौजूद ओमेगा तीन फैटी एसिड हृदय स्वास्थ्य के लिए बहुत फायदेमंद होते हैं, जिससे हृदय रोगों का जोखिम कम होता है। त्वचा और बालों के लिए फायदेमंद। इसमें एंटीऑक्सीडेंट्स और स्वस्थ फैट्स होते हैं जो त्वचा और बालों को बेहतर बनाते हैं। शुगर को नियंत्रित करना। अलसी ब्लड शुगर लेवल को नियंत्रित करने में भी मददगार होती है, जो मधुमेह के रोगियों के लिए फायदेमंद हो सकती है। ध्यान दें कि अलसी का सेवन करने से पहले यदि आपको किसी प्रकार की स्वास्थ्य समस्या है या आप गर्भवती हैं तो डॉक्टर से सलाह लेना उचित रहेगा। सेहत से जुड़ी तमाम जानकारी के लिए वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। So thank you friends.